आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा भैया, जुलाई 2021 के अंदर बहुत सारी ड्यू डेट्स हैं और सारी ड्यू डेट्स हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा क्योंकि आपको प्लानिंग करनी पड़ेगी इस महीने के लिए। अगर एक भी ड्यू डेट आपने मिस कर दी तो आपको बहुत बड़ी दिक्कत हो सकती है, बहुत पेनल्टी लग सकती है। पहली ड्यू डेट किस चीज़ की है? पहली ड्यू डेट है भैया जुलाई 2021 के अंदर आपको क्वार्टरली GSTR 1 भरनी है अगर आपने QRMP ले रखा है तो 13 जुलाई उसकी ड्यू डेट है, तो 13 जुलाई से पहले उसे फाइल कर लेना। अरे सर GSTR 1 तो बाद में फाइल कर लेंगे, उसके ऊपर कौन सी लेट फीस लगती है? नहीं भाई, यह गलत बात है। मैं आपको बता दूं, अभी जो GST काउंसिल की मीटिंग हुई है उसका एजेंडा है, उसमें लिखा हुआ है कि GSTR 1 की जो लेट फीस है अब 3B के अंदर आएंगी। तो जब आप 3B फाइल करोगे तो वहां पर जो लेट फीस आ रही होगी उसमें GSTR 1 की लेट फीस भी आएगी। ये कभी से भी शुरू हो सकता है, तो इस बात को ध्यान में रखना। अगर आप अपने सामने वाले को आईटीसी ट्रांसफर कराना चाहते हो और अगर लेट फीस से बचना चाहते हो तो अपनी GSTR 1 13 तारीख से पहले फाइल कर देना। QRMP वालों इस बात को सुन लो। अगर आप QRMP में नहीं हो, नॉर्मल में हो, तो आपके लिए 11 तारीख है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। कुछ दिन बाद से ही, चाहे वो कल से ही हो जाए, आपकी 3B में GSTR 1 की लेट फीस आने वाली है। इसके बाद की बात सुनते हैं, टैक्स की पेमेंट। भैया अगर आप QRMP स्कीम में हो तो अप्रैल का टैक्स, मई का टैक्स आपको फाइल करना है, डिपॉजिट करना है। उसकी यहाँ पर ये ड्यू डेट्स दे रखी है। अगर आप इसके बाद जमा करते हो तो आपको इंटरेस्ट लगेगा, इस बात का ध्यान रखना। मतलब कि 10 तारीख तक, इस बात का ध्यान रखना कि 10 तारीख तक अगर आपने कर दिया तो इंटरेस्ट नहीं लगेगा, 10 के बाद करोगे तो इंटरेस्ट लगेगा। ये बात कर रहा हूं मैं मई की, तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। इसके बाद मैं आपको बता देता हूं भैया किसकी ड्यू डेट्स की बात कर रहे हैं, 3B की। अब 3B की ड्यू डेट्स में समझ लो, एक तो ड्यू डेट निकल गई 5 तारीख और 4 तारीख। अगर आपने अपनी 3B टाइम से नहीं भरी तो जून के लिए कोई रिलैक्सेशन नहीं है, जून के लिए कोई रिलैक्सेशन नहीं है। जो सारी ड्यू डेट्स जून की एज it is होंगी। जो 20 तारीख को जाती है 20 को जाएगी, जो 22 जुलाई को जाती है 22 को, जो 24 को जाती है 24 को। 3B के अंदर कोई भी रिलैक्सेशन नहीं दिया गया है।
इसके बाद आगे की बात कर लेते हैं, अगर आप फाइव सिक्स सेवन फाइल करते हो तो उसकी भी ड्यू डेट आ गई। लेकिन 31 जुलाई जो ड्यू डेट है वो बड़ी खतरनाक है। सर 31 जुलाई किन के लिए है? पहली बात तो जिन लोगों को अपनी G S T R four file करनी है, कंपोजिशन स्कीम वालों को फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस के लिए, उसकी भी 31 जुलाई है। अगर आपके पास कोई कंपोजिशन डीलर है, अगर उसका टैक्स पेमेंट करना है तो उसकी ड्यू डेट 18 जुलाई है। अगर मैं इनकम टैक्स पर आ जाता हूँ तो इनकम टैक्स में 7 तारीख टीडीएस की डेट है, ये आपको पता ही है। 15 तारीख में टीसीएस की आपको रिटर्न फाइल करनी है और 15 तारीख में ही टीडीएस की रिटर्न फाइल करनी है। कौन से पीरियड की? जनवरी टू मार्च, यहां पर लिखा हुआ है फोर्थ क्वार्टर। और टीसीएस वाली कौन सी? अप्रैल टू जून। इसके बाद मैं आपको बता दूं कि ये जो रिटर्न की डेट है टीडीएस की, ये फोर्थ क्वार्टर की है। अब अप्रैल मई जून जो फर्स्ट क्वार्टर आ गया उसकी भी जो ड्यू डेट है वो 31 जुलाई है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पर इनकम टैक्स की 3-4 डेट्स पड़ रही हैं इस महीने में, जिसे आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद मैं आपको बता दूं GST के अंदर और इनकम टैक्स के अंदर अगर आप अपडेट होना चाहते हो, क्योंकि ये वाली जो ड्यू डेट्स है ये हमने कैसे बताई है, अपनी मैगजीन से बताई है। सर अब की बार इस मैगजीन में और क्या है, इस बात को समझ लो। इस मैगजीन में क्या है कि जो GST रजिस्ट्रेशन के अंदर आपका पैन नंबर मिसयूज कर लिया जाता था तो उसकी कंप्लेंट कैसे फाइल कराए उसके बारे में डिटेल में बताया गया है। इनकम टैक्स के अंदर जो टीडीएस हमारे को काटना है, फंक्शनलिटी चेक करनी है सेक्शन 206 ए बी की, उसके बारे में बताया गया है कि भाई टीडीएस काटने के लिए अगर आपको स्पेसिफाइड पर्सन चेक करना है तो कैसे चेक करें। 194 क्यू को लेकर लोगों में बहुत कंफ्यूजन है, तो उसकी एफएक्यूज हमने बताई हैं। उसके बाद जो गवर्नमेंट ने एग्जम्पशन दी है वो बताया है। और अगर आप आईटीआर फाइल करने जा रहे हो फाइनेंशियल ईयर 2021 की इनकम टैक्स के नए पोर्टल पर, तो उसके लिए हमने कुछ एफएक्यूज बनाए हैं तो वो बताया है। तो अगर ये आप ये मैगजीन परचेज करना चाहते हो तो ये हमारे नंबर है, इन पर व्हाट्सअप कर दो और आपको मैगजीन मिल जाएगी। सर हमें तो पहले सैंपल कॉपी दिखाओ, इस नंबर पे व्हाट्सअप कर दो, सैंपल कॉपी भी आपको मिल जाएगी। लेकिन भाई सैंपल कॉपी करंट मंथ की नहीं होगी, वो बैक मंथ की होगी। लेकिन आपको बता दूं 2700 लोगों ने पूरे इंडिया के अंदर हमारी मैगजीन को सब्सक्राइब करा रखा है, तो आप भी जल्दी से सब्सक्राइब करा ले, जिससे आप अपनी नॉलेज को एनहेंस कर ले। सैंपल कॉपी आप यहाँ से ले सकते हैं। इसके अलावा सर संडे को क्या कर रहे हो भैया? इस संडे को जो हमारा प्रोग्राम है ना, अभी वो फिक्स नहीं हुआ है, तो सैटरडे को हमारा एक सेशन है। सैटरडे को सर किस चीज़ का सेशन है मैं आपको बताता हूँ। मैंने मोटिवेशनल सीरीज शुरू करी है जिसमें हम 2 वर्कशॉप दे चुके हैं। अगर आपने अभी तक वो ज्वाइन नहीं करी तो आप KJ Classes का ऐप डाउनलोड कर लो, वहां से आप उन्हें देख सकते हो। और अगर आपको इस वेबिनार में रजिस्ट्रेशन कराना है तो करा लो। और अगर आप अपनी पूरी नॉलेज बढ़ाना चाहते हो तो आप हमारी गूगल ड्राइव, ठीक है ना, परचेज कर सकते हो GST की, जिसके अंदर पूरा 120 से 150 घंटे का कोर्स है और आपको पूरा मजा आ जाएगा। उसमें अगले 6 महीने तक, 12 महीने तक भी अपडेट्स देते हैं। तो आपको सारी ड्यू डेट्स पता लग गई होगी। अगर ये आपको वीडियो अच्छी लगी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। अगर मैं कोई ड्यू डेट भूल गया हूँ तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। और आपको ये मैगजीन जल्दी मिलने वाली है, जल्दी हम रिलीज करने वाले हैं, एक आध दिन में ही आपको रिलीज होकर मिल जाएगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक भी करना और सारे दोस्तों से शेयर करना। चैनल आपने सब्सक्राइब कर ही दिया होगा, नहीं करा तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you for watching.